राम राम किसान भाइयों, मैं नितिन फिर से हाजिर हूँ आपके अपने चैनल FertilizerExpert में। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे DAP के बारे में। DAP क्या है, ये किस तरीके से काम करता है, इसे हम किन किन फसलों में दे सकते हैं, फस खेत में डालने के बाद ये किस तरीके से काम करता है और कितने समय तक ये काम करता रहता है, क्या इसकी डोज है, क्या इसकी कीमत है, पूरी जानकारी आज आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो इस वीडियो को आप पूरा देखें, यानी कि DAP के बारे में यदि आपको कोई भी जानकारी चाहिए तो आप इस वीडियो को पूरा देख लीजिए। आप DAP के बारे में कहीं भी किसी से भी आपको कुछ भी पूछना नहीं पड़ेगा। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल सके। किसान भाइयों, इस चैनल पर आपको सभी कंपनियों के फंगिसाइड, इंसेक्टिसाइड, हर्बिसाइड, एक्सपेरिमेंट और किसान भाइयों जितने भी हमारे घुलनशील या फिर हमारे दानेदार खाद होते हैं, इन सभी के बारे में पूरी जानकारी दी जाएगी। चलिए शुरू करते हैं। तो किसान भाई बात कर लेते हैं DAP के बारे में कि DAP क्या है। तो किसान भाई DAP जो है, DAP खाद का जो इस्तेमाल है किसान भाइयों, लगभग ऐसा मान लीजिए पूरे विश्व भर में, पूरे संसार के अंदर सबसे ज़्यादा जिस खाद का उपयोग होता है वो होता है DAP खाद का। इसका पूरा नाम होता है किसान भाइयों Diammonium phosphate, जिसे किसान भाइयों इसके अंदर आपको नाइट्रोजन 18% और 46% फास्फोरस होता है। साथ ही किसान भाइयों इसके अंदर 18% नाइट्रोजन में 15.5% अमोनियम नाइट्रेट और किसान भाइयों 46% फास्फोरस के अंदर 39.5% फास्फोरस पानी में घुलनशील अवस्था में देखा गया या इसके अंदर होता है। तो इस तरीके से किसान भाइयों DAP के अंदर ये उर्वरक या ये खाद पड़े हुए होते हैं जो दो तीन तरीके से कार्य करते हैं। अब किसान भाई बात कर लेता हूँ इसका उपयोग हम किस तरीके से करते हैं। तो DAP का उपयोग आप किसी भी फसल की बुआई के समय पर कर सकते हैं, जो इसका एक सबसे सही और अच्छा तरीका है। किसान भाई इसे कॉम्प्लेक्स खाद बोलते हैं। कॉम्प्लेक्स खाद क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसके अंदर दो खाद एक साथ मिक्स करके डाले गए हैं या रखे गए हैं, जिस जिसके कारण इसे कॉम्प्लेक्स खाद कहा जाता है। अब किसान भाई बात कर लेता हूँ इसका उपयोग आपको अपनी फसलों में किस समय पर करना चाहिए। तो जैसे आपने इसका बुआई के समय पर किसान भाई आपको इसका उपयोग कर लेना चाहिए। कुछ किसान भाई बुआई में इसका उपयोग ना करके पहले या दूसरे पानी पर भी इसका उपयोग कर लेते हैं। अब मान लीजिए जैसे आपने आज की डेट में इसका उपयोग किया तो किसान भाई आज से लगभग छः से लेकर सात दिन के अंदर इसका रिजल्ट आपको मिलना शुरू हो जाता है, यानी कि सात से लेकर आठ दिन के अंदर ये अपना कार्य करना किसान भाई शुरू कर देता है। और लगभग धीरे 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 ये पानी के अंदर मिक्स होने के बाद, मिट्टी के अंदर मिक्स होने के बाद अपनी क्रिया को बढ़ाता रहता है। और किसान भाई लगभग तीन से लेके चार महीने तक ये अपना रिजल्ट धीरे धीरे आपको देता रहता है। यानी कि यदि इसके रिजल्ट की बात की जाए तो आठ दिन से लगा करके चार महीने तक DAP अपना रिजल्ट किसान भाइयों आपको देता रहता है। इसलिए आप इसका उपयोग एक बार करके देख सकते हैं। और वैसे भी लगभग सभी किसान भाइयों ने DAP का उपयोग एक बार तो किया ही होगा। अब बात कर लेता हूं इसका उपयोग आप किन किन फसलों में कर सकते हैं। तो किसान भाइयों इसका उपयोग आप गन्ने में, धान में, गेहूं में, मक्का में, गाजर में, सलगम में, शिमला मिर्च के अंदर, करेले के अंदर, यानी कुल मिला के दलहनी तिलहनी फसलों में आप इसका उपयोग कर सकते हैं। इसके कोई भी साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलते हैं। संसार के अंदर, भारत के अंदर सबसे ज़्यादा बिकने वाला खाद जो होता है वो DAP ही होता है। अब बात करता हूं किसान भाइयों कितनी मात्रा आपको इसकी लेनी चाहिए, तो 50 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आप इसे ले सकते हैं और अपनी फसलों के अंदर आप इसका उपयोग कर सकते हैं, जो काफ़ी अच्छी तरीके से आपकी फसल को मजबूती प्रदान करेगा और आपकी फसल के अंदर काफ़ी ज़्यादा बढ़ोतरी ये निकाल करके देगा। अब बात कर लेता हूं किसान भाइयों इसकी कीमत की, तो इसकी जो कीमत है लगातार थोड़ी सी घट बढ़ रही है, लेकिन इस समय पर जो इसकी कीमत है लगभग बारह सौ रुपये का ये इसका एक पचास किलोग्राम का बैग मिल रहा है। ये कीमत कभी पचास रुपये ऊपर कभी पचास रुपये नीचे भी हो सकती है। तो इस तरीके से किसान भाइयों DAP का उपयोग आप अपनी फसलों के अंदर कर सकते हैं। ये इसकी मैंने पूरी जानकारी आज आपको दी कि आपको जानकारी शायद ये नहीं होगी कि DAP जो है किस तरीके से फसलों के अंदर कार्य करता है या कितने दिन तक कार्य करता है। तो इसके अंदर मैंने आपको ये पूरी जानकारी देने की कोशिश की। यदि वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए राम राम जी।